तो दोस्तों, आज हम ऐसा नया नाश्ता बनाने वाले हैं जिसके आगे समोसा, कचौरी, पकौड़ी सब फेल हो जाएगी। ये नाश्ता खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और बनाना भी आसान है। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ सूजी और कच्चे आलू का बहुत ही स्वादिष्ट और गजब का नाश्ता। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम कोई नई रेसिपी अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाए और आप सबसे पहले मेरी रेसिपी देख पाएँ। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक कच्चा आलू जिसे धो के मैंने पानी में डाल दिया था। आलू को पानी में डालने की वजह से आलू काले नहीं होते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने ग्रेट कर लिया है। ग्रेटर आप कोई सा भी यूज़ कर लीजिएगा, बड़ा या छोटा जो भी हो। और ग्रेट करके अच्छे से धो लिया है, धो के इसे स्टेनर में छान लिया है। इसके बाद हम लेंगे दो कप पानी और पानी को हम अच्छे से गर्म करेंगे। अब डालेंगे क्रश किया हुआ साबुत धनिया, क्रश किया हुआ साबुत जीरा, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद डाल देते हैं चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स डालने के बाद हम डालेंगे हरा धनिया ढेर सारा बारीक कटा हुआ और सारी चीज़ों को एक बार इस तरीके से मिला लेंगे। इसे मिलाने के बाद अब हम डाल देंगे ग्रेट किया हुआ कच्चा आलू। उससे पहले मैं डाल देती हूँ एक चम्मच ऑयल, कोई सा भी ऑयल डाल सकते हैं। और अब आलू को भी डाल दिया है मैंने। आलू डालने के बाद हम एक से दो मिनट तक इसी तरीके से चलाते हुए आलू को पका लेंगे। आलू को ग्रेट किया गया है, आलू बहुत जल्दी पक जाएगा। तो यहाँ पे देखिए एक से दो मिनट इसी तरीके से मैंने चलाते हुए आलू को पका लिया है और आप देख पा रहे होंगे कि अच्छे से पानी भी बॉयल हो रहा है। अब हम डालेंगे उसी कप से एक कप सूजी, आधा कप चावल का आटा। जिस कप से हमने पानी डाला था ना, सेम उसी कप से हमने सूजी और चावल के आटे को भी लिया है। अब इस तरीके से सारी चीज़ों को फटाफट मिलाइएगा, देर मत करिएगा, नहीं तो गुठलियाँ बन जाएँगी। आप थोड़ा बड़ा बर्तन लीजिएगा इसे मिलाने के लिए। तो ये देखिए हम गैस पे ही रख के इसे इस तरीके से मिला लेंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पे आपको मीडियम पे रखना है। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए इस तरीके से जब ये अच्छे से मिल जाता है ना तो इस तरीके से डो की तरह बन जाता है। आप जब इसे समेटेंगे ना तो इस तरीके से देखिए जैसे डो बनता है ना उसी तरीके से ये बन जाता है। इसी तरीके से चलाते हुए हमने एक से दो मिनट तक इसे अच्छे से पका लिया है और आप देख पा रहे होंगे ये बहुत अच्छे से बन गया है, यानी डो बन गया है इसका। अब हम एक थाली लेंगे और उसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। इसे ग्रीस कर लेंगे अच्छे से थाली को। आप थाली के जगह पे कोई भी केक टीन या फिर कोई भी बर्फ़ी वाला जो टीन आता है उसे ले सकते हैं, और नहीं तो आप थाली में भी इस तरीके से बना सकते हैं मेरी तरह। अब इसे हमने डाल दिया है, जो मिश्रण है उसे हमने थाली में डाल दिया है। हाथों को उससे नहीं टच करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अभी गर्म है। इस तरीके से देखिए आप बना लीजिएगा, नहीं तो आप इस तरीके से गिलास लेके भी, गिलास से भी इस तरीके से कर सकते हैं, नहीं तो आप कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अभी जो मिश्रण है अच्छे से ठंडा हो चुका है तो मैं इसे हाथों से इस तरीके से अच्छे से सेट कर दे रही हूँ। अभी ये हल्का गर्म है तो इसे अच्छे से ठंडा करेंगे। तो मैंने इसे फ्रिज में 10 मिनट के लिए रख दिया था। आपके पास टाइम है तो आधे घंटे के लिए आप ऐसे ही छोड़ दें। 10 मिनट के बाद हम इसे फटाफट कट कर लेंगे। तो आप देखिए इस तरीके से कट कर लेते हैं। शेप आप अपने मन मुताबिक रख सकते हैं। मैं यहाँ पे इस तरीके से कट कर रही हूँ, आप देख रहे हैं। फटाफट इस तरीके से हम सारे नाश्ते को कट कर लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से एक एक पीस निकल जाता है इसका। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा बन के तैयार होता है। आप चाहें तो इस तरीके से कट करके इसे किसी स्टेनर में रख के बंद करके और एक हफ्ते तक इसी तरीके से रख सकते हैं और जब आपका मन हो तो निकाल के फटाफट फ्राई कर लें। तो यहाँ पे देखिए हमने सारा बना लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे रखा है मैंने ऑयल और ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म करिएगा। उसके बाद इस नाश्ते को इस तरीके से डाल दीजिएगा और डालने के बाद तुरंत इसे पलटिएगा मत, नहीं तो ये टूट सकते हैं। आप इसे थोड़ी देर तक इसी तरीके से छोड़िएगा ताकि एक साइड से हल्का सा जब ये पक जाए, फ्राई हो जाए, तभी आपको इस तरीके से पलट लेना है। तो ये देखिए हम इस तरीके से पलट लेते हैं। अलट पलट के दोनों साइडों से अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेकेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। जब एक बार तेल अच्छे से आप गर्म कर लीजिएगा तो गैस की फ्लेम को मीडियम कर लीजिएगा और इस नाश्ते को अलट पलट के सेक लीजिएगा। आप इस तरीके से सेकेंगे मीडियम फ्लेम पे तो ये नाश्ता बहुत ही कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा, क्योंकि इसमें सूजी भी है, चावल का आटा भी है, तो ये नाश्ता अपने आप में बहुत ही कुरकुरा बनता है। तो यहाँ पे देखिए बातों ही बातों में मैंने एक बैच तैयार कर लिया है और सेम प्रोसेस से हम दूसरा बैच भी इसी तरीके से तैयार करेंगे। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ये देखिए बहुत ही कुरकुरा बना है। अब इसे हम कर लेंगे सर्व। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितना कुरकुरा है, क्रिस्पी है और ये बहुत देर तक ऐसे ही कुरकुरा बना रहता है। ये देखिए है ना बहुत ही कुरकुरा। यहाँ पे एक को हम तोड़ के भी दिखा देते हैं। ये देखिए अंदर से एकदम नरम और ऊपर से एकदम से कुरकुरा। ये देखिए बहुत ही लाजवाब नाश्ता है और घर की चीज़ों से बनता है। इसे बनाने के लिए आपको कुछ भी बाहर से नहीं लाना है। तो ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा। मैंने इसे सर्व किया है टोमेटो केचप के साथ। आप अपने मनपसंद चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। और मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।